नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCL TG2 में आप लोगों को जो कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को 20 नंबर अनिवार्य है, चाहे जो भी आपकी कैटेगरी हो, चाहे S C, S T, O B C, general, सभी को 20 नंबर लाना अनिवार्य है। और ये पार्ट वन पे ही आपको देखने को मिलेगा। अगर आप कंप्यूटर में पास नहीं होते हैं तो आप लोग समझ लीजिएगा कि आप लोग आगे जो है फिर सेकंड पार्ट के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। तो कंप्यूटर में 20 नंबर लाना अनिवार्य है। तो हम लोग यहाँ पे कंप्यूटर के एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं, समझने वाले हैं। आप लोग अगर टेस्ट देना चाहते हैं तो मात्र इक्कीस रुपये का टेस्ट है। आप लोगों के लिए ऐप में लिंक दिया गया है, ऐप को डाउनलोड करें, डायरेक्ट जाएं, टेस्ट दीजिए। वहाँ पे टेस्ट ज्वाइन करने से आपको एक एक चीज़ों को अच्छे से दिया गया है, जो आपके मार्क्स बताएंगे कि आपकी तैयारी क्या है। कंप्यूटर के भी आपको क्वेश्चन वहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, अच्छे से देखेंगे। तो आप लोग भी देखें और समझें, जो भी क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे हैं उस पर कमेंट करें। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो एम एस एक्सेल का रहेगा। तो एम एस एक्सेल पे हम लोग फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे देखते हैं। यहाँ पे पूछा क्या गया है, वर्कशीट किनका समूह होता है। तो सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है कि जो हमारा वर्कशीट होता है ये नाम से ही बता दे रहा है कि इस पे हम लोग को काम करना होता है, काम पे ही हम लोग को दिखाना होता है। जो हमारी सीट्स होती हैं इनको बताया जाता है कि हमने यहाँ पे क्या कितना जो है यहाँ पे जारी किया है, रखा है। तो ये कहाँ पे होगा, कॉलम में होगा, सेल्स में होगा, बॉक्स में होगा या फार्मूला लगाएंगे। तो हम लोग वर्कशीट में जो होता है सेल्स का प्रयोग करते हैं, ना कि कॉलम का प्रयोग करते हैं। तो सेल्स हमारा यहाँ पे जो मिल जाता है वो बी ऑप्शन पे मिल जाता है। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा। कॉलम जो होता है फ्रेंड, आप लोग देखते होंगे कि आप लोग को ऐसे जो है यहाँ पे कॉलम दिया जाता है, उसके बाद जो है ऐसे करके जो है वहाँ पे आप लोग को दिया जाता है, फिर ऐसे करके जो है कॉलम दिया जाता है। तो ये हमारा यहाँ पे जो है जो बात किया गया है वो सेल्स का है। तो वर्कशीट जो होता है वो सेल्स से संबंधित होता है, मतलब बी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है स्प्रेड शीट का जो प्रकार होता है वो कौन सा होता है। स्प्रेड शीट जो होता है तो ए में देखिए लोटस वन टू थ्री दिया गया है, बी में एम एस एक्सेल दिया गया है, सी में कैलक दिया गया है, डी में ये सभी दिया गया है। तो स्प्रेड जो हमारा सीट होता है वो सभी का प्रकार होता है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, मतलब ये चारों ऑप्शन हमारे यहाँ पे करेक्ट होंगे। ये हमारे ऑप्शन यहाँ पे सही हैं। उसके बाद आगे देखिए आपके सामने यहाँ पे दिए गए हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपके सामने थर्ड नंबर क्वेश्चन, और पूछा क्या गया है कि एक्सेल में सेल का प्रारूप बदलने का कार्य कौन करता है। तो एक्सेल में जो सेल्स का सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है कि सेल हमारा जो होता है वो इस आ, क्या होता है, वर्कशीट के लिए प्रयोग किया जाता है सेल्स का। तो यहाँ पे एक्सेल में जो सेल का प्रयोग प्रारूप बदलने का हम लोग कार्य करते हैं किसके द्वारा करते हैं, फॉर्मेट मेनू के द्वारा, डाटा मेनू के द्वारा, टूल मेनू के द्वारा या इंसर्ट मेनू के द्वारा। तो हम लोग देखिए यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो डाटा क्या होता है, वहाँ पे सभी चीज़ों को व्यक्त किया जाता है। टूल क्या होता है, यहाँ पे हम लोग किसी चीज़ को घटा बढ़ा सकते हैं टूल में जो होता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इंसर्ट में क्या होता है, हम लोग किसी भी चीज़ को कहीं से ला के जो है उसको एडिट भी कर सकते हैं या फिर हटा भी सकते हैं। लेकिन यहाँ पे सेल्स का जो प्रारूप बदलने का जो कार्य होता है वो हमारा फॉर्मेट मेनू करता है। तो फॉर्मेट मेनू हमारा यहाँ पे ए ऑप्शन पे मिल जाता है। इसमें हम लोग इसके द्वारा क्या करते हैं, नए सेल्स का जो है चयन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन सही होगा, ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ नंबर, और यहाँ पे पूछा गया है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या है। ये चीज़ें पूछी गई हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है स्प्रेडशीट सीट, मैंने आगे ही आपको बता दिया था। बी में नॉर्मल पेपर, सी में वर्कशीट, डी में इनमें से कोई नहीं। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हम लोग जो प्रयोग करते हैं वो स्प्रेडशीट का प्रयोग करते हैं, जैसे कि मैंने आपको आगे ही बता दिया था स्प्रेडशीट के बारे में। तो ए ऑप्शन हमारे यहाँ पे करेक्ट होगा, ए ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही है। वर्कशीट का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं, सेल्स में करते हैं, सेल में करते हैं, ये आप लोगों को ध्यान देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन करेक्ट है, ए ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर, और यहाँ पे क्या पूछा गया है कि एक्सेल में डाटा को निश्चित क्रम में सॉर्ट किया जाता है किसके द्वारा, डाटा मेनू के द्वारा, टूल मेनू के द्वारा या एडिट मेनू के द्वारा या फाइल मेनू के द्वारा। तो हम लोग एक्सेल में जो डाटा को निश्चित क्रम में सॉर्ट कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, वो एडिट मेनू के द्वारा कर सकते हैं, ना कि टूल या फिर डाटा या फाइल मेनू के द्वारा। तो हम लोग यहाँ पे एक्सेल में डाटा को निश्चित क्रम में जो सॉर्ट करते हैं वो हम लोग यहाँ पे एडिट मेनू के द्वारा, मतलब सी ऑप्शन सही होगा। इसके द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, डाटा को हम लोग छोटे रूप में रख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये आपको ध्यान देना है। अगर आपने सही से पढ़ा है कंप्यूटर के बारे में तो आप यहाँ पे बता देंगे। देखिए यहाँ पे वर्कशीट के एक सेल में अधिकतम कितने कैरेक्टर रख सकते हैं, तो ए में देखिए दो सौ चौवन, बी में दो सौ पचपन, सी में दो सौ छप्पन, डी में दो सौ सत्तावन। तो वर्कशीट के एक सेल में अधिकतम कैरेक्टर हम लोग दो सौ छप्पन रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो है क्या होगा, सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, और यहाँ पे क्या पूछा गया है, शीघ्रता से फॉर्मेटिंग करने के लिए, मतलब तेजी से फॉर्मेटिंग करने के लिए किस टूल का प्रयोग किया जाता है। तो ए में देखिए फॉर्मेटिंग टूल बार, बी में ऑटो फॉर्मेटिंग कमांड, सी में फॉर्मेट मेनू, डी में इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग शीघ्रता से या तेजी से फॉर्मेटिंग करने के लिए जो प्रयोग करते हैं वो हम लोग फॉर्मेटिंग टूल बार का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ए ऑप्शन को सही करेंगे, ए ऑप्शन हमारा सही होगा। अगर हम लोग ऑटो फॉर्मेटिंग टूल का प्रयोग करेंगे तो ये क्या होगा, ये अपने आप तो कर लेगा लेकिन ये इतनी तेज़ी से काम नहीं करेगा जितनी हम लोग को आवश्यकता होती है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है कि वर्कशीट में प्रथम सेल का पता ए वन है। कहने मतलब ये होता है कि वर्कशीट में प्रथम सेल का जो पता करता है वो ए वन करता है, यह क्या सही है? तो ए में सही है, बी में गलत है। तो वर्कशीट में प्रथम सेल का जो पता लगाने का काम किया जाता है वो ए वन का प्रयोग करते हैं, ये सही है। तो मतलब हमारा ए वन यहाँ पे मिल जाता है और ये हमारा सही है और ये ए में ऑप्शन करेक्ट दिया गया, तो ए ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पे, और यहाँ पे क्या पूछा गया है कि एक्सेल 2003 में रॉ की संख्या कितनी है। एक्सेल 2003 में जो रॉ की संख्या थी वो कितनी थी? ए में पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस, बी में पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, सी में पैंसठ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, सी में पैंसठ हज़ार पाँच सौ तैंतीस। तो हम लोग यहाँ पे एक्सेल में 2003 की रो की संख्या जो होती है वो पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस होती है। तो ये ऑप्शन कहाँ पे मिल जाता है? बी ऑप्शन। तो बी ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही होगा, बी ऑप्शन हमारे यहाँ पे करेक्ट है। उसके बाद देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन, और यहाँ पे टेंथ नंबर क्वेश्चन, और टेंथ नंबर पे देखिए क्या पूछा गया है कि हम एम एस एक्सेल में ग्राफ बना सकते हैं। तो एम एस एक्सेल में हम लोग ग्राफ बना सकते हैं कि नहीं? तो जी हाँ, हम लोग एम एस एक्सेल में ग्राफ बना सकते हैं और ये सही है, मतलब ये हमारा ए ऑप्शन पे सही है। ठीक है, तो एम एस एक्सेल में ग्राफ का प्रयोग कर सकते हैं, ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ये थे आज के क्वेश्चन, टेन क्वेश्चन हमने कंप्लीट कराया है। और क्लास कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताएं, और ये क्लास हम आगे कंटिन्यू करें या ना करें आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग कहेंगे तो फिर नेक्स्ट डे से हम लोग कम से कम बीस क्वेश्चन कंप्लीट कराएंगे। उसके बाद जैसे जैसे आप लोग की जो है यहाँ पे व्यूवर्स की संख्या बढ़ेगी, मान चलिए इस वीडियो में कम से कम दो सौ बच्चे अगर आ जाते हैं तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट डे से यहाँ पे बीस क्वेश्चन देने का कंप्लीट कर दूंगा। अगर यहाँ पे दो सौ से कम बच्चे आते हैं तो क्लास को हो सकता है फिर ऐप में ही चलाया जाए, यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। आप लोग कमेंट करके बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जब वीडियो शेयर करेंगे तभी दो सौ बच्चे इसमें आ जाएंगे। तो आप लोग अगर चाहते हैं ऐसे क्वेश्चन, अच्छे से अच्छे क्वेश्चन को आप लोगों को बीच में लाना, तो आप लोग ज़रूर कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड आप लोग इक्कीस रुपये का टेस्ट जो दिया गया है ऐप में उसको ज़रूर जाइएगा, ज्वाइन करिएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करें। So thanks for watching and bye bye.